Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सभी? I hope सभी अच्छे ही होंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक नए टॉपिक पर, Project Cheetah पर। इस वीडियो में हम जानेंगे कि Project Cheetah kya hai, इसकी शुरुआत कब की गई थी और साथ में हम जानेंगे जो सबसे इम्पोर्टेंट है कि भारत में Project Cheetah को लॉन्च क्यों किया गया, क्या कारण है वो। और इसी के साथ में हम ये भी जानेंगे कि क्या भारत में पहले चीता थे, यानी कि उन्नीस सौ बावन में जब इस प्रजाति को विलुप्त घोषित कर दिया गया था तो उसके विलुप्त होने के कारण क्या-क्या थे, उनको भी हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे Project Cheetah के बारे में। Project Cheetah के अगर शुरुआत की हम बात करें तो इसकी शुरुआत दो हज़ार आठ में यूपीए की सरकार में की गई थी, लेकिन दो हज़ार दस में सुप्रीम कोर्ट ने इसको अप्रूवल नहीं दिया और ये योजना रुक गई। इसी के साथ दस साल बाद यानी कि दो हज़ार बीस में सुप्रीम कोर्ट ने Project Cheetah को अप्रूवल दे दिया, यानी कि मंजूरी दे दी और इस योजना पर काम होने लगा। अब अगर हम बात करते हैं कि एंशिएंट टाइम में, थोड़ा सा पास्ट में चले जाते हैं कि इंडिया में उन्नीस सौ बावन में यानी कि इस प्रजाति को विलुप्त घोषित कर दिया गया था। तो विलुप्त घोषित करने का मतलब होता है कि वो प्रजाति वहां पर अवेलेबल नहीं होना, तो उसको विलुप्त घोषित कर दिया जाता है। उससे पहले यानी कि हम अगर बात करें पास्ट में कि इंडिया में कब देखने को मिलते थे Cheetahs, तो बात करें अगर हम उन्नीस सौ सैंतालीस की, तो आखिरी जो एशियाई Cheetahs थे जिनको भारत में शिकारी तेंदुआ भी कहा जाता था, उसके पीछे कारण है कि उनको शिकारी तेंदुआ क्यों कहा जाता था, क्योंकि ये शिकार करते थे काले हिरणों का। साथ में ये भी कहा जाता है कि जो राजा महाराजा होते थे इंडिया में पहले, वो इनको पेट बना के रखते थे Cheetahs को। क्यों? काले हिरणों का शिकार करने के लिए, इसलिए इनको शिकारी तेंदुआ कहा जाता है। तो उन्नीस सौ सैंतालीस की अगर हम बात करें तो जो एशियाई Cheetahs थे, इस प्रजाति के तीन आखिरी चीता इंडिया में थे, उनको शिकार कर लिया गया, यानी कि उनको मार दिया गया शिकार के बाद। अब उनको मारने वाले कौन थे? वो थे सरगुजा मध्य प्रदेश के महाराजा रामानुज प्रताप सिंह देव, जिन्होंने शिकार करके इन तीनों चीतों को मार दिया था। लेकिन उसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन में छत्तीसगढ़ के कोरिया में एक फीमेल चीता को देखा गया। उसके बाद में कोई चीता भारत में नजर नहीं आए और उन्नीस सौ बावन में भारत की सरकार ने चीता को एक विलुप्त प्रजाति भारत में घोषित कर दिया गया। उसके सत्तर साल बाद यानी कि उन्नीस सौ बावन में विलुप्त होने के बाद सत्तर साल बाद सत्रह सितंबर दो हज़ार बाईस को, सभी जानते हैं प्रधानमंत्री के जन्म दिवस पर आठ Namibia से चीते लाए गए और उनको प्रधानमंत्री ने Kuno National Park जो मध्य प्रदेश में है वहां पर छोड़ा। इसी के साथ शुरुआत हुई Project Cheetah की। साथ में अगर हम बात करें इसके विलुप्त होने के कारणों की, तो कारण उसमें दो ही आते हैं। एक उसमें आता है हंटिंग और दूसरा आता है श्रिंकिंग हैबिटेट। हंटिंग का मतलब होता है कि शिकार करके किसी प्रजाति को खत्म कर देना, जैसा कि तेंदुओं के जो Cheetahs थे उनके बारे में भी आया कि आखिरी के तीन चीता थे, उनका शिकार करके उनको खत्म कर दिया गया था। साथ में इसमें बात अगर हम दूसरे कारण की बात करें तो उसमें आता है कि श्रिंकिंग हैबिटेट, कि उनका जो हैबिटेट है कि जिसमें वो सरवाइव कर पाए वो एरिया, उसको जब वो खत्म होता आता है तो भी जो प्रजाति वो विलुप्त होने लगती है। अगर हम बात करें इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, मॉडर्न मॉडर्नाइजेशन हुआ, तो उसके कारण भी जो वाइल्ड एनिमल्स थी उनकी संख्या में काफ़ी कमी आई। तो ये कुछ कारण थे भारत में चीता के विलुप्त होने के। अगर हम Project Cheetah के Basic एम की बात करें कि क्या कारण रहा है, बेसिक जो कारण है वो क्या है, तो वो है कि जो भारत में वाइल्ड एनिमल्स की जो डाइवर्सिटी है उसको बढ़ाना, यानी कि उसकी विविधता को बढ़ाना। दूसरा इसमें कारण है कि जो उनका हैबिटेट है उसको रिवाइटलाइज करना, उसको मजबूती देना, मजबूत बनाना, ताकि वो अपने सरवाइव कर पाएं और भारत में जो वाइल्ड एनिमल्स की डाइवर्सिटी है वो बनी रहे, बरकरार रहे। तो ये कुछ कारण है कि अब भारत में सत्तर साल बाद Project Cheetah के थ्रू चीतों को संरक्षण दिया जा रहा है, उनकी संख्या में बढ़ोतरी के प्रयास किए जा रहे हैं ताकि भारत में चीतों की जो विलुप्त प्रजाति हो चुकी है उसको दोबारा से रीइंट्रोड्यूस किया जाए। अब इसी के तहत जो भारत में चीता जो Project चलाया गया है उसका मेन मोटो क्या है कि रीइंट्रोडक्शन का, कि जो पुनरुत्थान जिसको हम कह सकते हैं कि जो प्रजाति विलुप्त हो जाती है जब उसको दोबारा से उत्पन्न किया जाता है तो उसको रीइंट्रोड्यूस कहते हैं। तो वो काम भारत में अब चल रहा है। तो भारत सरकार Project Cheetah को world's first intercontinental translocation project बता रही है। इसका कारण क्या है, अब हम यहाँ पे समझ लेते हैं कि इंटरकॉन्टिनेंटल क्यों कहा गया इस Project को। इंटरकॉन्टिनेंटल का मतलब होता है अंतर महाद्वीपीय, यानी कि दो महाद्वीपों के बीच जब कोई भी तालमेल होता है तो उसको इंटरकॉन्टिनेंटल कहा जाता है। तो ये Project दो महाद्वीपों के बीच में ही है, अफ्रीका और एशिया के इंडिया के बीच में, क्योंकि जो Cheetahs हैं, आठ चीता हैं, वो Namibia से आए हैं अफ्रीकन कॉन्टिनेंटल से और एशिया के इंडिया में आए हैं, तो ये इंटरकॉन्टिनेंटल हो गया। साथ में इसको कहा गया है कि जो ट्रांसलोकेशन को दिखा रहा है। ट्रांसलोकेशन होती है कि एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप में उनको भेजना। तो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं यानी कि जो Cheetahs हैं उनको दूसरे कॉन्टिनेंटल में भेजा गया है, इसलिए इस Project को world's first Intercontinental Translocation Project कहा गया है। 17 सितंबर 2022 को, जैसा कि आप सभी भी जानते हैं, आठ चीते भारत में लाए गए हैं जो 8000 किलोमीटर की दूरी तय करके नामीबिया की राजधानी विंडहोक से भारत लाए गए, जिनको ग्वालियर लाया गया। ग्वालियर से जो Kuno National Park है मध्य प्रदेश का, उसकी दूरी है एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूर। इन चीतों को स्पेशल प्लेन के द्वारा लाया गया। आठ चीते हैं जिनमें से पांच फीमेल्स हैं और तीन मेल्स चीताज हैं। इन सभी के अगर हम उम्र की बात करें तो ये सभी चार से पाँच साल के बीच के हैं। इनमें से सभी का जैसे नाम होता है वैसे ही इनके भी नाम थे, लेकिन एक चीता जो फीमेल चीता थी, चार साल जिसकी उम्र है, उसको प्रधानमंत्री मोदी ने नाम दिया आशा। साथ में कारण बताया कि इन चीतों से भारत को बड़ी आशा है कि जो खोई हुई प्रजाति है, जो विलुप्त हो चुकी है, वो दोबारा से उत्पन्न होगी और भारत में भी चीतों की जो प्रजाति है वो दोबारा प्रसारित होगी। ये सभी Cheetahs जो भारत में आए हैं वो नामीबिया के CCF के थ्रू आए हैं कि CCF ने इनको भेजा है। अब CCF क्या है उसको हम जान लेते हैं। CCF है चीता कंजर्वेशन फंड, जिसकी शुरुआत की अगर हम बात करें, ये एक इंटरनेशनल लेवल का एक लॉबी है या हम इसको संस्था बता सकते हैं कि ये इंटरनेशनल लेवल की है। अब इसमें क्या होता है कि जो भी चीता संरक्षण का ध्यान रखा जाता है, तो जो भारत में आठ चीता आए हैं वो सभी CCF के थ्रू आए हैं। अब CCF की शुरुआत कब की गई थी? वो 1990 में नामीबिया में की गई थी। इसकी शुरुआत करने का काम जो किया वो डॉक्टर लॉरी मार्कर ने किया और उनके प्रयासों के कारण ही नामीबिया सरकार ने 2010 में उन्हें टॉयलर पुरस्कार से सम्मानित भी किया। इंडिया में जो Project Cheetah है उसके बारे में भी डॉक्टर लॉरी मार्कर का कहना है कि ये इंडिया के लिए एक सक्सेसफुल स्टोरी होगी। कुछ हमें इंतजार करना होगा क्योंकि अभी जो Cheetahs आए हैं उनकी उम्र बहुत कम है। अभी उनको क्या किया गया है कि क्वारंटाइन वार्डों में रखा गया और इंडिया के एटमॉस्फेयर में जब वो सर्वाइव करने लग जाएंगे तो उनको एक खुली जगह पर छोड़ दिया जाएगा। भारत सरकार और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन दोनों ने मिलकर अगले पांच वर्षों के लिए 11 million Dollar की योजना बनाई है। हम बात करें NTCA की, National Tiger conservation Authority, राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण, जिसमें कहा गया है कि आने वाले पांच सालों में नामीबिया से और 50 चीते भारत में लाने की योजना है। इसमें अगर हम बात करें टोटल जो global population of the cheetahs की, तो Global population की अगर हम बात करें तो अब जो प्रेजेंट टाइम पीरियड चल रहा है ना, उसमें 90% कमी आई है। यानी कि हम अगर बताएं कि आज जो दुनिया में जितने भी Cheetahs हैं वो केवल 10% ही मिलते हैं। और अगर उनकी पॉपुलेशन की अगर हम बात करें तो वो है पैंसठ सौ से इकहत्तर सौ के बीच में। इनमें से मोस्टली जो पॉपुलेशन है, अगर कई बार क्वेश्चन भी आ जाता है कि कौन सी कंट्री है जिसे चीतों का देश कहा जाता है, यानी कि सबसे ज्यादा चीते जहां पर पाए जाते हैं, तो वो है south africa. जितनी भी पॉपुलेशन है टोटल पॉपुलेशन का, यानी कि पैंसठ सौ से इकहत्तर सौ के बीच के जो पॉपुलेशन है उसका वन थर्ड पार्ट, एक तिहाई भाग जो south africa में पाया जाता है। Project Cheetah के तहत चीतों को भारत के Kuno National Park जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है वहां पर लाया गया है। अब इसीलिए हम थोड़ा सा Kuno National Park के बारे में भी जान लेते हैं। Kuno National Park का नाम कूनो किसके नाम पर रखा गया? एक नदी के नाम पर, जो कि चंबल की सहायक नदी है, उसकी ट्रिब्यूटरी है कूनो, उसी के नाम पर इसका नाम Kuno National Park रखा गया। कूनो की स्थापना 1981 में की गई थी एक वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में। ओके फ्रेंड्स, तो ये हमने Project Cheetah का जो पोर्शन था वो कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब माय चैनल। ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए जुड़े मेरे चैनल से। Thank you so much and have a nice day.